अस्सलामुअलैकुम जी, welcome back to my video. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी यूके में बहुत ज़ोरों शोरों में समर आ चुके हैं, सभी ने घूमना फिरना स्टार्ट कर दिया है और ये वीडियो मेरा बहुत पहले का बना हुआ था, तो हमने भी घूमना फिरना स्टार्ट कर दिया है और आज भी वही वाला दिन है और यहाँ पर चल रही है पिकनिक की तैयारी। और आज तो इरादा कर लिया था कि मतलब हम घूमने जाएंगे, आज सैटरडे का दिन था, सनी डे था। वेदर पे हम पहले से ही ट्रैक रख रहे थे क्योंकि दो से तीन वीकेंड हमारे इसी तरीके से चले गए थे कि वेदर ही नहीं ठीक था तो हम कहीं नहीं निकल पा रहे थे। तो आज तो किस्मत से वो दिन आ गया है, हमने सोचा कि मौका छोड़ना नहीं है, हमें निकल ही जाना है। तो एक दिन पहले ही मैंने यहाँ सारी तैयारी करके रख ली थी। यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरी सारी चीज़ें, खाने वगैरह की सारी चीज़ें मैंने घर से ही बना के प्रिपेयर कर ली थी। हम वो कैरी करेंगे अपने साथ और हम ज़्यादातर प्रेफर करते हैं घर का ही। तो मैं घर की अल्हम्दुलिल्लाह आता है, बनाना आता है, बहुत अच्छी कुकिंग आती है, तो क्यों हम बाहर का मतलब वो करें। फिर यहाँ पे एक तो हलाल वगैरह का भी बहुत मसला होता है, तो इसलिए मैं अपना सारा चीज़ अपने घर से ही लेकर जाती हूँ बना के, ज़्यादातर जहाँ भी जाए। तो ये हो गया था निकलने का टाइम और हम रेडी हो गए थे। अभी आपने मुझे भी देखा, मेरा फेस तो नहीं देखेंगे आप, लेकिन हाँ थोड़ी बहुत झलक मैं दिखा दूँगी आपको कभी-कभी। और ये बस हम निकल रहे थे, बेटी निकल रही थी आगे और मैं घर लॉक करके अब निकलेंगे फटाफट से। और पूरे दिन में ना दो हमने लोकेशन कवर की थी, एक था एटिंगम पार्क नेशनल ट्रस्ट और दूसरा लोकेशन था कार्डिंग मिल वैली करके। तो आपको वीडियो पूरा देखना है। पूरे दिन में मैंने दोनों जगहें डिटेल में बताई हैं, हमने क्या किया, हमने कैसे पिकनिक की, सब बताया है। तो आपको पूरी वीडियो देखनी है और अगर अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो चलिए यहाँ पर हम निकल चुके हैं। तो जी कहीं जाना हो और मेरे साथ कुछ ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो एक दिन पहले, एक दिन पहले नहीं सॉरी दो दिन पहले क्या हुआ था, और ये डिसाइडेड तो हमारा पहले से था कि हम जाएंगे। अब मुझे नहीं पता था कि ऐसा हो जाएगा, लेकिन उसके बाद भी मैंने फिर प्लान को कैंसिल नहीं किया। हुआ ये था कि मैं जा रहे, मैं कहीं बाहर गई हुई थी और मेरा एंकल पूरी तरीके से ट्विस्ट हो गया था, मतलब एक अच्छी खासी मोच आ गई थी मेरे पैर में और मुझे चला बिल्कुल भी नहीं जा रहा था। और यहाँ पर सिर्फ चलने का काम है। तो मैं आपको भी बता दूं कि अगर आप ये प्रिपेयर होकर आए ना कि मतलब चलना ही है तो आपके लिए इजी होगा। तो यहाँ पर हम हमारा पहला लोकेशन पहुँच चुके हैं और।
मेन एंट्रेंस से अंदर आए और पार्किंग में गाड़ी लगा के हम थोड़ा सा खा रहे थे क्योंकि नाश्ता बिल्कुल भी किसी ने भी नहीं किया था, तो भूख बहुत ज़ोर से लग गई थी। अब जाएंगे हम मेन एंट्रेंस से अंदर। तो यहाँ पर देखिए मैं चिकन पफ एंजॉय कर रही हूँ।
This, this bit here. Um, past the food and drink is the path out into the archway out into the property. This is what they call the Mile Walk. That's the um, walled garden. Come round the front.
तो इसके दो मेन एंट्रेंस है। ये है एटिंगम पार्क नेशनल ट्रस्ट जो मैंने बोला था, इसके दो एंट्रेंस है। एक मेन एंट्रेंस था जिससे हम गाड़ी लेकर पार्किंग तक आए थे, फिर पार्किंग में गाड़ी करके, और जो ये लेडी हमें बता रही थी ना यहाँ सब बिल्कुल अंदर का, और ये बहुत बहुत बड़ा है, हमसे तो पूरा कवर भी नहीं हुआ और हमारे मेरे तो पैर की अच्छी तरीके से <laughs> लग गई थी। और अंदर आए हम लोग, उन्होंने पूरा थोड़ा बहुत गाइड किया। वो हर किसी को इसी तरीके से वो लोग गाइड करते हैं कि अंदर क्या चीज़ है देखने वाली और क्या है। उसके बाद हम आए यहाँ पर, कॉफ़ी हमने पी सबसे पहले, और धूप इतनी ज़्यादा थी ना, और लिटरली मुझे ऐसा लगता है ना कि यू यूके का जो वेदर है ना, ठंडी भी वैसी होती है और धूप भी यहाँ पर वैसी ही मुझे तो लगता है होती है। थोड़े टाइम के लिए आती है, मतलब आता है समर, लेकिन बहुत तेज़ धूप होती है। तो यहाँ पर ये जो था ना, ये मेन I think इसे पैलेस बोलेंगे, ये पहले के टाइम का था, तो उसे अभी इन्होंने ये हिस्टोरिकल प्लेस के उसमें अभी कन्वर्ट कर दिया है। सारी चीज़ें एज it is है अंदर, जैसे पहले के किंग यहाँ पर रहा करते थे, तो उन्होंने हर चीज़ को टूरिस्ट के लिए अब कर दिया है। तो उनका, उनके बेडरूम्स और ये उनकी, उनका एक हॉल था, उनका एक किचन था। किचन भी आप देखेंगे, और किचन तो मुझे बहुत अच्छा लगा, जैसे कि हर लेडीज़ को अच्छा लगता है, तो वैसे मुझे किचन अच्छा लगा, बहुत रॉयल सा लग रहा था। तो इसमें हम पूरा घूमे हैं अंदर जाकर। और यहाँ पर ना एक बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि यहाँ पर जितने भी जो इंस-, इंस्ट्रक्शन देने वाले लोग थे अंदर, जितने भी लोगों को उन्हें उन्होंने मतलब गाइड के लिए खड़ा किया हुआ था ना, वो बहुत एज वाले थे। और I think इनके मतलब यहाँ का इन्होंने रूल ही ये बनाया होगा कि बहुत, बहुत मतलब 80 प्लस थे वो, और ज़्यादातर लेडीज़ थी उनके अंदर। और ये लड़की देखे, ये भी मुझे ना, ये क्लीनिंग कर रही थी, तो इसे भी उन्होंने ऐसा लुक दिया हुआ था ना कि उस टाइम पर, पहले के टाइम पर किस तरीके से यहाँ पर मतलब ड्रेसअप लोग हुआ करते थे। I think उससे ही आ, मतलब उसकी ही थीम को फॉलो करते हुए इन्होंने इसे भी ऐसा ड्रेस दिया था, तो मुझे अच्छा लगा, बहुत क्यूट लगी मुझे वो लड़की, तो मैंने उसका वीडियो ले लिया। अब उस पैलेस में से हम निकल गए थे। आउटडोर का भी एरिया बहुत बड़ा था, वो तो छोटा सा था, वो तो जल्दी कवर हो गया था, आउटडोर का बहुत बड़ा था। और यहाँ पर इन लोगों ने फ्लावर्स लगाए हुए थे अलग अलग टाइप के, ग्रीनरी थी और ओपन था मतलब एरिया, तो धूप भी बहुत लग रही थी। और चलने में तो मतलब ऐसा हुआ कि जो चीज़ सबसे ज़्यादा काम आने वाली थी मतलब वॉकिंग, उसी से रिलेटेड मुझे प्रॉब्लम हुई और ऐसे ही टाइम पे हुई कि हमारी फर्स्ट ट्रिप है यूके की और इतना बड़ा प्रॉब्लम मेरे पैर में हुआ। बट फिर भी मैं तो चलती, मतलब मैंने तो फिर बोला कि कैंसिल तो नहीं करना ये प्लान, बहुत टाइम से हम लोग डिसाइड कर रहे थे। और यहाँ पर ये पूरा हम लोगों ने एक्सप्लोर कर लिया था, दोपहर हो गई थी और अब हम जा रहे थे हमारी नेक्स्ट लोकेशन पे और दोपहर के करीब तीन बज गए थे, भूख बहुत ज़ोर से लगी हुई थी। नेक्स्ट लोकेशन भी नज़दीक ही थी, वो आधा घंटा आई थिंक दूरी पर थी। तो वहाँ जाएंगे, सबसे पहले खाना खाएंगे और उसके बाद फिर आपको व्यू दिखाऊंगी मैं। ये है ये है कार्डिंग मिल वैली और इतनी खूबसूरत थी कि लोगों की यहीं पर मतलब लोग ऐसा कर रहे थे कि यहीं पर पार्क कर कर और फिर आगे बढ़ते थे वो लोग। तो देखा आप लोगों ने कितना खूबसूरत व्यू था। तो सबसे पहले हमने क्या किया ना कि हम हमने सोचा कि हम पहले यहाँ पर अपना खाना वगैरह खा लेते क्योंकि लेट बहुत हो गया था, भूख बहुत ज़ोर से लग गई थी। तो यहाँ पर वही प्रिपरेशन चालू है मेरी, और वीडियो बनाने में यही होता है कि हम दूसरे काम को हमें थोड़ा सा अवॉइड करना पड़ता है और कैमरे पे फोकस करना पड़ता है, वीडियो पे फोकस करना पड़ता है। तो हस्बैंड और बेटी ये सब कर रहे थे, मैंने बोला आप लोग करिए, मैं आपको शूट करूँगी तो तो अच्छे से हो पाएगा, अदरवाइज़ फिर दोनों चीज़ों में लगते तो शूट नहीं हो पाता था। और यहाँ पर अभी खाने की प्रिपरेशन चल रही है, बट मेरी बेटी को, ज़ारा को तो एक्साइटमेंट थी पानी में जाने की, लेकिन बहुत मैंने रोका है, नहीं तो वो तो पूरा भीग जाने वाली थी ऐसा लग रहा था। और इतना ठंडा पानी था कि मैं आपको बता नहीं सकती। और ये व्यू के साथ जो मज़ा आया था हम लोगों को यहाँ पर खाना वगैरह खाने में, तो उफ मैं बोल ही नहीं सकती आपको। ये देखिए, ये थोड़ा सा कुछ करती है फिर पानी की तरफ भागती है, फिर आती है फिर थोड़ा सा कुछ करती है फिर पानी की तरफ भागती है। इसे बहुत रोकना पड़ा। अब बच्चे हैं, उन्हें तो एक्साइटमेंट होती ही है, तो हम लोग यहाँ पर जल्दी जल्दी से लग गए थे खाना वगैरह निकालने में। अभी आप लोग देखेंगे कि खाने में क्या क्या था, मैंने क्या क्या बनाया था, तो आए आप लोगों को भी थोड़ा आइडिया होगा। और आप अगर बर्मिंघम आते हैं ना, या आप बर्मिंघम में रहते हैं तो यहाँ पर ज़रूर जाएं। और न्यू न्यू आप अगर आए हैं यूके में और बर्मिंघम में है या उसके करीब है, आप चाहते हैं कि वन डे का छोटा सा ट्रिप, हमारे घर से ये जो लोकेशन थी ना, दोनों लोकेशन वो एक घंटे की दूरी पे थी, ज़्यादा दूरी पर नहीं थी, इसीलिए हमने फिर ये वाला चूज़ किया लोकेशन के ज़्यादा दूर का ना बनाते हुए हम यहाँ पर आए। तो हम लोगों का पहला एक्सपीरियंस था, तो हम लोगों ने सोचा कि नज़दीक का ही कोई लोकेशन लेते हैं, ज़्यादा दूर नहीं जाते, तो इसलिए ये वाला लोकेशन हमने लिया था और मतलब मुझे बहुत पसंद आया। अभी यहाँ पर आप देख रहे हैं मैं सारा निकाल रही हूँ, सारा कुछ निकाल रही हूँ। और है ना, मैंने मतलब चाय तक घर से मैं बनाकर लेकर आई थी कि घर का ही जो खाने में मज़ा आता है ना बाहर बैठ के, तो वो अलग ही होता है। आप में से कौन-कौन पिकनिक करता है रेगुलर? मेरी तो लाइफ की ये पहली पिकनिक थी, मैं आपको बता दूं। और बहुत माशाल्लाह से बहुत मतलब अच्छा लगा मुझे, एंजॉय किया। मैं लंगड़ती भी जा रही हूँ उसी में, मेरा पैर भी दुख रहा है, लेकिन मतलब एंजॉय मैंने पूरा किया था। अब यहाँ पर देखिए मैंने बनाया था ये चिकन विंग्स। अच्छा, रेसिपीज़ भी ना आपके साथ मैं बहुत सी शेयर करूँगी, बट अभी फ़िलहाल के लिए मतलब ये सब मैंने प्रिपेयर करके लेकर मैं लेकर आई थी, तो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। चिकन विंग्स है और चिकन बेक चिकन पास्ता है, नूडल्स है और साथ में पुलाव था। पुलाव ना एक दिन पहले मैंने बनाया था, तो वो थोड़ा सा था बचा हुआ, तो मैंने वो भी रख लिया था साथ में। और ये सारी चीज़ें थी, साथ में चाय थी और और भी क्या था, और थोड़े से स्नैक्स थे, हाँ वो सब ले लिए थे हमने। और बस यहाँ पर अब खाना खाएंगे। और यहाँ पर सब ऐसे ही कर रहे थे एंट्रेंस पे इस तरीके से गाड़ी लगाकर थोड़ा रेस्ट कर कर, क्योंकि ये जो वैली है ना कार्डिंग मिल वैली, यहाँ पर थोड़ा सा हीली हीली टाइप है, ये थोड़ी ट्रैकिंग करनी पड़ती है अगर आपको मतलब जाना हो तो। मतलब रेस्ट लोग पहले यहाँ पर कर लेते हैं, उसके बाद यहाँ से आगे बढ़ते हैं। और जो बातें यहाँ पर जहाँ हमने पा, पार्किंग की थी ना, उसके आगे कार्स अलाउड भी नहीं है हमें लेकर जाना, तो लोग यहीं पर खा पी के थोड़ा सा रेस्ट करके फिर आगे बढ़ते हैं।
देख रही है, आ जाएंगे उन लोग ज़रा क्रॉस करके।
यहाँ पर ना मैं ऐसे खड़े होके ना सब शूट कर रही थी। अच्छा, मैंने बहुत सी चीज़ें तो शूट करी ही नहीं क्योंकि एक्साइटमेंट इतनी थी, जगह इतनी खूबसूरत है ये कि मतलब आंखों को ना ऐसे ठंडक सी मिल रही थी और ऐसा लग ही नहीं रहा था कि मैं यहाँ से मतलब हटूँ। और मैं भी देखा देखा मैंने, बेटी तो अंदर पानी के जा चुकी थी, बहुत वो खेली अंदर जाके और मुझसे फिर कंट्रोल नहीं हुआ तो मैं भी पानी में पैर डालकर बैठ गई और ये बहुत ठंडा पानी था, मतलब मैंने निकाल लिया थोड़ी देर के बाद, पाँच मिनट से ज़्यादा मैं पानी में पैर नहीं रख पाई। अब वहाँ से हम लोग ना, मैं तो बैठी हुई थी वहाँ पर, थोड़ा रेस्ट किया और मैं तो सोच ही रही थी कि आगे ना जाए तो अच्छा है, चलना ही पड़ेगा। और मेरे पैर की तो ऐसी हालत नहीं थी कि मैं मतलब चलूँ जाके, लेकिन फिर भी एक्सप्लोर तो करना था। तो वो कोने पे आप अभी देखेंगे हमारी गाड़ी खड़ी थी वहाँ से। अब यहाँ से लोग ना बाय वॉक ऐसे अंदर जाते जाते हैं और जितना ऊपर जाना है, जितना ऊपर जाना है हिल पे लोग जाते हैं ऊपर ऊपर तक। यहाँ पर तो मतलब बहुत ज़्यादा लोगों में एनर्जी होती है। हम तो हम वहाँ पर इंडिया में तो ये सब नहीं करते कभी, लेकिन इंशाल्लाह करेंगे, वो भी करेंगे। अब मेरे मेरा पैर साथ नहीं दे रहा था तो मैं हम ज़्यादा ऊपर तक नहीं गए। अच्छा, ये इस ब्रिज के आगे ना फिर हिल पे मतलब ट्रैकिंग स्टार्ट होती है, तो मैं तो यहीं रुक गई थी, मैं मैं तो नहीं गई आगे और हस्बैंड और बेटी आगे गए थे। तो मैंने उन लोगों को बोला आप लोग जाकर आए, मेरा तो ऑलरेडी पैर का बहुत बुरा हाल है तो मैं नहीं जाऊंगी। तो मैं यहीं पर बस उनका वेट कर रही थी और वो लोग जाकर आ गए। अब हम यहाँ से जा रहे थे रिटर्न वापस से, क्योंकि बज गए थे शाम के छः। धूप देखकर आपको लग रहा होगा कि मतलब बहुत जल्दी ये तो अभी धूप धूप है, लेकिन यहाँ पर तो साढ़े रात के साढ़े नौ पौने दस तक अब धूप रहती है, क्योंकि समर है ना, तो यहाँ पर दिन बहुत बड़ा होता है। अब जा रहे हैं हम यहाँ से घर पे और बहुत अल्हम्दुलिल्लाह एंजॉय किया। पैर की हालत तो बहुत <laughs> बुरी थी, आप देखिए मैं वीडियो में भी बता रही हूँ। तो आपको आज का vlog कैसा लगा? I hope आपको आज का vlog अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।